प्रियंका, देखिए मार्केट में को मार पड़ी है और यूएस मार्केट और ग्लोबली मार्केट ग्लोबल मार्केट्स को, को अगर हम देखें तो उनको इस समय जो मार पड़ी है वो इंडियन मार्केट से काफ़ी ज़्यादा पड़ी है। तो इंडिया इस मार्केट में आउट परफॉर्म कर रहा है। तो उनके अंदर एक बात तो ज़ाहिर है कि आने वाले समय में बैलेंस शीट इंप्रूवमेंट होने वाला है। तो जो बिग पिक्चर है जो इकॉनमी रिलेटेड है वह चेंज नहीं होती है और इसीलिए शायद आप आउट परफॉर्म कर रहे हैं। मगर जी साहब अगर ग्लोबल मार्केट्स गिरेंगे और धराशायी होंगे तो आपको भी खरोच आएगी। ऐसा तो हो नहीं सकता है कि आप उत्तर जाएँ और दक्षिण जाएँ, ऐसा कभी नहीं होता है। उसके ऊपर से एफआई की सेलिंग आ रही है। एफआई की जो सेलिंग है इस समय ज़बरदस्त आ रही है। पिछली बार मुझे याद नहीं है कि एक दिन में छः छः हज़ार करोड़ के नंबर कब आए थे, और आए थे तो ये आए थे 2020 के आसपास, 2008 के आसपास, 2013 के आसपास। हिस्टोरिकली जब भी भारतीय शेयर बाज़ार के अंदर एफआई सेलिंग आई है और आपने उस पैनिक में भारतीय शेयर बाज़ार में निवेश करा है तो आपने हमेशा लंबी अवधि में पैसा बनाया है। ये मैं एक्सपीरियंस और तजुर्बे से कह रहा हूँ। ये डेटा हम एक दो दिन में दिखाएँगे हमारे दर्शकों के लिए कि अगर एफआई सेलिंग जब ज़्यादा होती है और आपने अगर शेयर बाज़ार में निवेश करा है तो आपने हमेशा पैसा बनाया है। अगर मार्केट में आप देखें तो इस समय समय वॉलेटिलिटी है, जी हाँ वॉलेटिलिटी है, मगर स्पेसिफिक सेक्टर्स वापस आ रहे हैं। पीएसयू बैंक्स में कल तेज़ी देखने को मिली थी, हमने देखा था कि आ, कुछ इंडस्ट्रियल और सिक्लिकल स्टॉक्स में भी तेज़ी देखने को मिली थी। तो इस समय मार्केट के अंदर एक कंपल्शन हो रहा है प्रियंका। कंपल्शन ये हो रहा है जी आप पहले सोचते थे फिर आप बेचते थे, अभी आप बेच रहे हो फिर आप सोच रहे हो। अगर कंपल्शन आ जाता है जो कि टेक्निकल और मोमेंटम रिलेटेड है, मशीन रिलेटेड है, लेवल्स रिलेटेड है, तो बहुत मुश्किल होता है इस समय शेयर बाज़ार के अंदर अपनी फिंगर और पल्स रखना। हम कई महीनों से इस कई हफ्तों से इस बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि क्यों बैंक निफ्टी में नज़र रखनी चाहिए और इस पूरे फॉल में बैंक निफ्टी ने आउट परफॉर्म करा है। मैं फिर से बोलूँगा कि महंगे पी स्टॉक्स मत लीजिए। एफआई उनको बेच रहे हैं, उन स्टॉक्स में डी रेटिंग हो रही है, उन स्टॉक्स के अंदर क्योंकि इंटरेस्ट रेट्स ऊपर जा रही हैं उनके अंदर हम देख रहे हैं पी कंप्रेशन हो रहा है। तो जो अच्छी कंपनियाँ हैं जो 50, 60, 70, 80 के पी मल्टीपल्स में ट्रेड करती थी, मुझे लगता है नियर टर्म उन कंपनियों के लिए, उन स्टॉक्स के लिए अभी चैलेंज है।